नमस्कार, अफसरनामा में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज इस कार्यक्रम में हम आपकी मुलाकात एक ऐसे युवा भारतीय प्रशासनिक सेवा के मध्य प्रदेश काडर के IAS ऑफिसर से कराने जा रहे हैं, जिनसे जाहिर तौर पर भविष्य के लिए बहुत उम्मीदें हैं और वर्तमान में वो ज़िला पंचायत CEO भोपाल का दायित्व निभा रहे हैं और अब निश्चित तौर पर कदम दर कदम वो आगे बढ़ रहे हैं और एक बिल्कुल अपराइट ऑफिसर की छवि को लेकर वो आगे बढ़े हैं। मूल रूप से वो बिहार और झारखंड में, बिहार में उनका परिवार रहा और झारखंड में उनकी पढ़ाई हुई, लेकिन अब वो मध्य प्रदेश के हैं, आपके हमारे अपने मध्य प्रदेश के हैं और 2015 उनका बैच है और पहले अटेम्प्ट में ही उन्होंने सफलता हासिल की है। तो चलिए आपकी मुलाकात कराते हैं ऋतुराज सिंह जी से, जो 2015 बैच के मध्य प्रदेश काडर के युवा IAS ऑफिसर हैं और ज़िला पंचायत भोपाल के CEO का दायित्व निभा रहे हैं। सर, बहुत स्वागत करता हूं आपका।
धन्यवाद मुझे इस शो पर आने के
जी ऋतुराज जी, इस कार्यक्रम में हम पीछे यादों की खिड़कियां खोलते हैं, तो मैं आपको ले चलता हूं सेंट जेवियर झारखंड में, जहां आपकी स्कूलिंग हो रही है। आपकी उम्र है 14-15 साल और सपने तो आने लगते हैं इस उम्र से और आसपास से एक वातावरण बनना शुरू हो जाता है कि कहाँ जाना है, किस मंजिल तक पहुंचना है। और सबसे आकर्षक डेस्टिनेशन उस उम्र में इंजीनियरिंग का बड़ा रहता है दिमाग में कि भाई इंजीनियर होना एक बड़ी अच्छी चीज़ है। आप भी बीटेक हैं, तो उस समय आप अपने को कैसे देखते हैं? 13-14 साल 15 साल के किशोर के तौर पर क्या सब सपना था और अपनी पारिवारिक पृष्ठभूमि के बारे में भी थोड़ा बताइए।
आ, जी धन्यवाद। पहले बात तो कि आ, आ, जैसा हमारा पृष्ठभूमि रहा है बिहार और झारखंड से, तो वहाँ पर थोड़ा सोशल प्रेशर हमेशा से ज़्यादा रहा है अच्छा करने का और बड़े पद पे जाने का।
हम्म हम्म जी जी। हाँ। हम्म
तो उसी पृष्ठभूमि से हमारे पेरेंट्स भी आते हैं और मेरे फादर हैं अभी रिटायर्ड हैं, रेलवे कर्मचारी हैं और मेरी मदर गृहिणी हैं।
हम्म जी। हम्म
तो हम लोग साहिबगंज में रह के पढ़े बढ़े और हमारी तीन सिस्टर हैं और मैं हूँ।
हम्म
तो उसी परिवेश में रहा कि अधिकांश समय बच्चों को पढ़ाई लिखाई पे ध्यान दिया जाए, कुछ अच्छा करे और एकेडमिकली अच्छा होना चाहिए।
हम्म हम्म
तो ये हमेशा एक प्रेशर रहा रहता है वहाँ पे कि बच्चों को पहले तो IIT क्रैक करो और फिर जो है आगे चल के या तो IAS बनो, आईपीएस बनो, ऐसे करके हमेशा एक दबाव रहती है।
हम्म हम्म
तो जब हम स्कूल में हुआ करते थे चौदह पंद्रह, तो उस समय अधिकांश दबाव IIT क्रैक करने का हुआ करता था कि आप दिल्ली जाएं या कोटा जाएं और IIT क्रैक करें और खूब बढ़िया से कॉलेज में जाएं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये ये तो हमेशा एक बहुत ही सोशल प्रेशर है और एक दबाव में ही जो है बचपन जो है रहता है वहाँ पे।
जी, तो सपना यही था कि IIT में जाएं कहीं अच्छी जगह। ये
जी बिल्कुल, ये एक, एक बहुत ही सपना भी था कि IIT क्रैक करे, पर ऐसा हो नहीं पाया।
हम्म।
और कहीं ना कहीं ये मेरे लिए एक वरदान भी साबित हुआ कि मैंने अपनी असफलता से बहुत कुछ सीखा वहाँ पे।
हम्म।
बहुत ही सोशल प्रेशर था कि आप IIT में जाएं, बट ऐसा हो नहीं पाया। और जैसा कि मैं अपने आप को अब समझ पा रहा हूँ कि उस समय जब मैं पहली बार अपने घर से दूर गया तो वो जब होम सिकनेस जो आती है कि कि नहीं घर से बाहर कैसे रहें, तो इन सारे दबाव में और फिर एक चूँकि इतना रेस्ट्रिक्टेड फैमिली बैकग्राउंड रहता है तो बच बचपन जो है बड़ा आ, मतलब जब आपको एक बार फ्रीडम मिलती है घर से बाहर जाने का तो आप जो है पढ़ाई के अलावा सब काम करते हैं।
हम्म। हम्म। जी।
<laughs> तो, तो जी जी तो मैं दसवीं के बाद फिर दिल्ली पढ़ाई करने गया था और वहाँ पर ऐसे हम माहौल बन गया कि पढ़ाई के अलावा सारे काम हुए और जो है मैं बिल्कुल अपने लक्ष्य से भटक गया।
जी। तो आप कहाँ दिल्ली आए थे पढ़ने के लिए? हाँ। हम्म।
और
हम्म।
फिर IIT तो बहुत दूर की बात थी, हम लोग मतलब मुझे अच्छे कॉलेज में एडमिशन भी बड़ी मुश्किल से मिल पा रही थी। तो फाइनली मैंने बीटेक बैंगलोर से, बीआईटी बैंगलोर से मैंने किया।
हम्म।
तो वो एक जो मेरे लाइफ में जो मेरी एक लर्निंग रही है फेलियर से, उससे मैंने काफ़ी कुछ सीखा और वो मेरी ज़िंदगी में बहुत ड्राइव करता है।
यह आपने बहुत, आपका बहुत ही साहसिक और जो यंगस्टर्स इस प्रोग्राम को बहुत रुचि से देखते हैं उनके लिए बहुत अच्छा मैसेज है, क्योंकि मैंने देखा है कि हम अपने से जुड़ी गुड़ी गुड़ी चीज़ें तो बहुत शेयर करते हैं, लेकिन आपने बहुत सहज रूप से बताया कि कैसे आप दिल्ली की चमक दमक में अपने लक्ष्य से दूर हुए थे। लेकिन लक्ष्य से दूर होना उतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना फिर लक्ष्य की तरफ लौट के आना है। और आपने ये साहस जुटाकर आपने दो तीन बार कहा कि मैंने अपने फेलियर से सीखा। क्या सीखा आपने उस दौरान?
कि मैं UPSC करूं और सिविल सर्विसेज में जाऊं, तो एक वो दूरदृष्टि के लक्ष्य तो हमेशा से थी कि ये यहाँ पे जाना है। IIT तो एक माध्यम था कि बीटेक करते हुए उधर जाएं। तो बट जब चूँकि मैं एकेडमिकली अच्छा था और काफ़ी सोसाइटी में काफ़ी ये था कि ये लड़का तो बिल्कुल कर ही सकता है, बिल्कुल अच्छा कर सकता है।
हम्म,
और जब वो फेलियर मिला और जो सोशल बैकलैश मिलती है उसके बाद कि ये कुछ नहीं कर पाया, नहीं हो पाया इससे, ये पढ़ाई नहीं करता, ऐसा नहीं करता, तो वो जो सीख मिलती है कि आपने आखिर क्यों आप फेल हुए, किस कारण से आपको जो आप जो चाहते थे वो नहीं हो पाया, तो जो उस पर मंथन फिर मैंने जो किया तो समझ में आया कि सेल्फ रियलाइजेशन जो होती है, जो अंदर से आपको जो इच्छा होती है कि आपको ये करना है, तो जब तक वो आपके अंदर पूरी तरह से दृढ़ निश्चित नहीं हो जाती है तब तक आप कोई भी सक्सेस को पाना आसान नहीं हो पाता।
हम्म, हम्म।
तो इसलिए जब मैं, जब जब मैं ग्रेजुएशन करने के बाद जब मैं नौकरी कर रहा था, जब मैं इंफोसिस में नौकरी कर रहा था, तो लगभग छः महीने के बाद मैंने अपने पिताजी से कहा कि मुझे नौकरी में मन नहीं लग रहा है और मुझे हमेशा से UPSC करना था और मुझे IAS बनने का हमेशा मेरा सपना रहा है, तो <clears throat> तो मैं ये करने के लिए नौकरी छोड़ना चाहता हूँ। तो मेरे पिताजी ने कहा कि क्यों छोड़ना चाहते हो? क्योंकि बोले कि मुझे अब यही करना है और यही करना चाहता था।
हम्म।
तो तो बोले तुम कर लोगे? बोले कि बोले कि तो मैंने उनको यही कहा कि जब मैं दसवीं के बाद जब मैं निकला था तो आप आपका दबाव बहुत ज़्यादा था मेरे पे IT करने का, मेरा खुद का बहुत मन नहीं था कि मैं यही करूं, पर अब जो मैं जा रहा हूँ ये मैं खुद से जा रहा हूँ, किसी के कहने पे नहीं जा रहा।
हम्म। वाह। हम्म।
तो अब मैं जो ये करने जाऊँगा मैं खुद से करूँगा और आ, किसी के दबाव से नहीं जा रहा, क्योंकि मेरी इच्छा है और मैं यही करना चाहता था, तो आ, मैं जा रहा हूँ।
हम्म।
तो आ, उस समय मुझे रियलाइज़ हुआ कि जो मेरे अंदर की जो दृढ़ निश्चय थी उसी ने मुझे ड्राइव किया। और जब मैं वापस जब मैं तैयारी करने के लिए गया UPSC की, तब मैंने हर वो गलती जो मैंने पहले दसवीं में जब मैं ग्यारहवीं में जब मैं वहाँ गया था, मैंने हर वो गलती जो मैंने उस समय की थी तैयारी के समय वो नहीं की जो मुझे इस बार करनी थी। वो एक एक चीज़ मैंने अकाउंट किया था कि मैंने अपने समय कैसे बर्बाद किया था। मैं हर वो चीज़ को दूर करके अपना समय बचाया and that was the reason कि मेरे पहले प्रयास में हो गया।
ये बड़ी रिमार्केबल अचीवमेंट है कि फर्स्ट अटेम्प्ट में आपने, तो आ, कितना समय आपने दिल्ली में प्रिपरेशन को दिया था?
मार्च 2013 में दिल्ली गया था नौकरी छोड़ के। उसके बाद फिर वहाँ पे लगभग डेढ़ साल मुझे समय मिला था। मेरा अगले साल 2014 में जब प्रीलिम्स था तो लगभग सवा साल से डेढ़ साल मेरे पास समय था और उसी दौरान मैंने जो अपनी जो पूरी तैयारी की थी तो वहाँ पे रह के एक कोच, जी हाँ, मैंने कोचिंग की थी, वहाँ पे कोचिंग ज्वाइन की थी और सब्जेक्ट भी कोचिंग थी तो वो भी ज्वाइन की थी मैंने।
हम्म। कोचिंग भी आपने कोई ज्वाइन की थी? जी।
तो वहाँ पे लगभग दिन रात पढ़ाई किया था। और मेरा पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन सब्जेक्ट था।
सब्जेक्ट क्या थे आपके? पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जी।
जी। तो वहाँ पे लगभग सवा साल तैयारी की थी, वहाँ पे रह के पीटी की, फिर उसके बाद लगभग अनदर फोर फाइव मंथ्स और मेंस, ये लगभग डेढ़ से डेढ़ से पौने दो साल की तैयारी रही थी तो हो पाया था।
और उसमें ये सफलता आपको मिली।
जी।
आ, ये बड़ी इम्पोर्टेंट बात है देखिए कि निर्णय आप खुद लीजिए। अगर आप उस उम्र में आ गए हैं जिसको हम कहते हैं कि 22 साल, 23 साल, 24 साल की उम्र जो होती है, तो निर्णय खुद लीजिए आपको करना क्या है।
अगर ऋतुराज जी ये तय कर लेते कि इंफोसिस में ही ज़िंदगी बितानी है तो शायद बढ़ते तो चले जाते आगे, लेकिन वो जो एक जॉब सेटिस्फेक्शन और मन की शांति है वो वहाँ नहीं थी। मन की शांति जहाँ थी तो दबाव खुद लिया उन्होंने, पेरेंट्स का दबाव नहीं था, सोसाइटी का दबाव नहीं था। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। सर, जब आपने तैयारी की तो कितने घंटे आप पढ़ते थे? कई लोग ये नुस्खा समझना चाहते हैं, हालांकि इसका कोई नुस्खा नहीं है आत्मबल और अनुशासन के अलावा, लेकिन फिर भी आपकी तैयारी का समय कितना था और कोई इससे जुड़ा महत्वपूर्ण आपको लगता हो कि युवाओं को बताने के लिए कोई महत्वपूर्ण चीज़?
ये काफ़ी समय हो गया, बट जब तैयारी के दौरान बेसिकली एक जो मैं कहूँगा एक शब्द होता है मोमेंटम, वो मोमेंटम जो है वो बरकरार रहना चाहिए आपकी पढ़ाई में, और उसको वो जो बरकरार रहता है तो फिर आपकी जो एफिशिएंसी है वो बहुत बढ़ जाती है।
मोमेंटम, हम्म।
और उस अंतरा अंतराल जब टूटता नहीं है पढ़ाई का, जैसे कि उस टूटने से मैं कहता हूँ कि जैसे कि आ, मैं वही अपनी रेफरेंस हमेशा स्कूल से बारहवीं के पढ़ाई से लेता हूँ, IIT की तैयारी से, कि उस समय मैं हमेशा घर चला जाया करता था।
हम्म।
हर दो ढाई महीने पे मेरा मन नहीं लगता था और मैं घर चला जाता था पढ़ने के लिए, घर चला जाता था और एक हफ्ते बाद फिर वापस आ जाता था।
हम्म। हम्म हम्म।
तो वो हफ्ते भर का जो ब्रेक मेरे को मिल लग जाता था, तो उसमें फिर जब मैं वापस तैयारी करता था तो फिर हमेशा वो एक मोमेंटम नहीं पकड़ पाता था और कहीं ना कहीं एहसास होता था कि जो बाकी बच्चे हैं वो मेरे से आगे निकल गए। तो वो जो लर्निंग थी वही मैंने यहाँ अप्लाई किया कि मैं ब्रेक नहीं लूँगा।
हम्म।
तो पूरे तैयारी में आ, मतलब आपका ब्रेक लेना चार दिन पाँच दिन का, ऐसे कोई त्यौहार हो गए या कुछ ऐसा प्रोग्राम हो गया जो चले जाते हैं, उसमें मोमेंटम टूट जाता है, फिर वापस उसको स्टार्ट करना बहुत डिफ़िकल्ट हो जाती है। तो जो पढ़ाई की गति है वो उसको उसको हमेशा मेंटेन रखना चाहिए। और इंडिविजुअल कैपेसिटी है, बच्चे कितने पढ़ सकते हैं। मेरी कैपेसिटी 10 से 12 घंटा रोज़ाना पढ़ने की हुआ करती थी, तो मैं 10 से 12 घंटा रोज़ाना पढ़ता था और मैं कोशिश करता था कि मैं इतना पढ़ूँ।
जी जी जी। कुछ लोग ये भी कहते हैं कि मित्रों का बड़ा योगदान होता है, जब आप पढ़ते हैं, पढ़ने के लिए रिलैक्स होने के लिए भी आसपास जो आपके ही साथी हैं, आप इसको कितने सहमत असहमत हैं? और जो डिबेट्स होती हैं पढ़ने के बाद कि आपने क्या पढ़ा, इस पर आप बोलिए मैं सुनता हूँ, उस पर अब आप तुम बोलो मैं सुनता हूँ, क्या ये सब इज इट वेरी नेसेसरी?
देखिए, ये ये तीन चरण का एग्ज़ाम है, तो पहला जैसे पीटी है, दूसरा मेंस है और तीसरा इंटरव्यू है।
Hmm
तो पीटी का एग्ज़ाम जो है बहुत ऑब्जेक्टिव होता है, तो उसमें आपकी कोई डिस्कशन कुछ काम नहीं आती है।
hmm hmm
आपको थॉरो होना चाहिए, आपके पास नॉलेज होनी चाहिए, आपके पास फैक्चुअल पूरी डेटा होनी चाहिए, तो और उसमें आपकी मेमोरी पावर बहुत शार्प होनी चाहिए।
hmm
तो वहाँ उस समय के लिए अगर आप सोचेंगे कि मैं डिस्कशन करके काम करूँ, वो नहीं होगा, आपको रटना पड़ेगा, ठीक है, आपको डेटा याद होनी पड़ेगी।
hmm
अगर आपने ये सब चीज़, अगर आपके पास कम से कम मतलब हर सब्जेक्ट के मतलब एक जो मेन मेन जो टॉपिक होती है, जो बुक्स होती हैं, अगर वो आपको पूरी तरह से कंठस्थ नहीं है तो मुश्किल है वो निकल पाना।
हम्म।
तो वहाँ पे तो डिस्कशन को एग्जिस्ट ही नहीं करता है।
हम्म। जी।
दूसरी बात रही मेंस की बात, जब हम लोग आते हैं तो मेंस में जो है आपका नॉलेज बेस काफ़ी वाइड हो जाता है।
हम्म।
वहाँ पर I would say कि देर आर सर्टेन टॉपिक्स, कुछ टॉपिक्स हैं जहाँ पर आप डिस्कशन कर सकते हैं, उससे आपको नॉलेज मिलता है। और जहाँ के सब्जेक्ट की बात करते हैं तो सब्जेक्ट कुछ ऐसे जो भी आप सब्जेक्ट चूज़ करते हैं वहाँ पे आपको कुछ पोर्शंस में अगर आप आपके कुछ विद्वान दोस्त हैं उनसे आप चर्चा कर सकते हैं, पर वो बहुत वृहद चर्चा का रूप नहीं है और उससे कुछ आपको कोई ख़ास लर्निंग होती भी नहीं है।
हम्म। नहीं है। हम्म। हम्म।
मेंस पूरी तरह से आंसर राइटिंग का तरीका पे है, किस तरह से आप आंसर लिखते हैं और अपनी जो भावनाओं को व्यक्त कर पाते हैं और जो सोच रहे हैं आप वो पेपर पे दिख रहा है, तो वो आपको जो है आप अपनी कला को निखारिए।
हम्म। हम्म। व्यक्त करता है। जी।
उस समय जो मैं महसूस करता था तो write mains is totally about writing.
हम्म।
तो आपने कितना अच्छे से लिखने की आप में क्षमता है, आपके पास कितना नॉलेज है, तो कुछ टॉपिक्स को छोड़ के मुझे नहीं लगता है कि बहुत ज़्यादा डिस्कशन की रिक्वायरमेंट है। तो जो बहुत छात्र जो इस पर बहुत ज़्यादा समय व्यस्त व्यतीत करते हैं, एक्चुअली समय बर्बाद होता है। इसके बाद जो आती है समय वो जो है इंटरव्यू का, वहाँ मैं मानता हूँ कि हाँ आपको डिस्कशन करना चाहिए।
इंटरव्यू का।
आ, मतलब और ऐसे छात्रों के साथ डिस्कशन करना चाहिए जो पहले एग्ज़ाम निकाल चुके हैं या जो जिन्होंने जो सक्सेसफुल हो चुके हैं, तो उनसे आप अगर चर्चा करते हैं तो आपको काफ़ी थोड़ा सा आपका आउटलुक थोड़ा बदलता है, थोड़ी आपकी नॉलेज मिलती है और वो पूरा चरण ही डिस्कशन पे है, क्योंकि वो इंटरव्यू राउंड है तो आप जितना डिस्कस करेंगे उससे उतनी ज़्यादा चीज़ होती है।
हम्म। उतना आपको फ़ायदा मिलेगा।
तो ये चरण पे है कि आप किस चरण पे पहुंच गए हैं और आपको क्या फ़ायदा होता है। लेकिन अगर आप इसको रिवर्स कर लीजिएगा कि आप इंटरव्यू राउंड की डिस्कशन को मेंस में लेके आइएगा और समय बर्बाद करिएगा, तो उसमें कोई ज़्यादा आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा।
बहुत अच्छी बात आपने बहुत अच्छे से समझाया युवाओं को, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है कि आप किस तरह से आगे बढ़ें। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि डिस्कशन की आवश्यकता सिर्फ आखिरी चरण में है, इंटरव्यू में। तो बहुत अधिक समय चर्चा में या ये सोचकर कि वो आपके लिए बहुत उपयोगी नहीं होगा, और बेहतरी इसी में है कि आप अपना फोकस रखिए, अच्छे से लिखिए पर्चे, पेपर्स अच्छे से लिखिए, और उसके पहले प्रीलिम्स जो हैं उसमें आपका बहुत अच्छा नॉलेज होना चाहिए, आपका डेटाबेस जो है वो बहुत मजबूत होना चाहिए, तो वो तैयारी आपकी बहुत ज़रूरी है। सर, वो दिन आया जब आप सेलेक्ट हुए, खुशी का ठिकाना नहीं, पहला अटेम्प्ट, पापा मम्मी और परिवार में ब्रदर्स सिस्टर्स, सारे लोग। आ, वो लोग क्या आपसे छोटे हैं या बड़े हैं?
आ, दो बहन मेरे से बड़ी हैं, एक, एक छोटी है।
हाँ।
आ, तो रिज़ल्ट निकलने का दिन घोषित था, उसमें हम लोग का लगभग दिन के ग्यारह बजे का समय था कि रिज़ल्ट इस समय निकलेगा और हम लोग सभी हम लोग एक ही कमरे में बैठ के दो तीन लैपटॉप में एक साथ बैठ के <laughs> तो अपना रिज़ल्ट देखने के लिए इंतज़ार कर रहे थे।
अच्छा। हाँ। हम्म हम्म। हाँ।
और वो बेसिक ऑब्वियसली जब रिज़ल्ट आया तो मेरा ऑल इंडिया रैंक 69 आया था।
हम्म। वाह।
तो तो आ, मुझे काफ़ी खुशी हुई। मैं बहुत चिल्लाया, मैं सड़क पे गया, सड़क पे भी जाके खूब चिल्लाया।
आहा, वाह वाह।
<laughs> अगल बगल पूछ रहे थे क्या हुआ क्या हुआ, बोले नहीं एग्ज़ाम था क्लियर हो गया।
हाँ हाँ।
तो तो ऐसे ही मतलब बहुत बहुत ही एक, एक बहुत इमोशनल आउटबर्स्ट आउटबर्स्ट था और एक एक तरह से वो था कि कि मैंने अपने आप को प्रूव किया है और वो जो एक सेटिस्फैक्शन वाली फीलिंग आती है कि हाँ आपने कुछ लाइफ में अचीव किया है और जो लोग आपके बारे में गलत सोचते थे तो उनको आपने गलत प्रूव किया, तो ये जो अंदर से सेटिस्फैक्शन होती है, प्लस जो माता पिता की जो एक एक इमोशनल बॉन्डेज थी और जो उनकी फीलिंग थी, और चूँकि जब आप तैयारी करते हैं तो पूरा कहीं ना कहीं पूरा परिवार भी आपके पीछे रहता है कि कि जो है ये तैयारी कर रहा है, कल के डेट में IAS बनेगा, आईपीएस बनेगा, जो भी बनेगा, तो एक एक इमोशनल सबका जुड़ाव बन जाता है और सबकी इच्छाएं बहुत जुड़ जाती है।
क्या बात है, क्या बात है, वाह वाह। एक इमोशनल मोमेंट था। हाँ। हम्म। हम्म। सही बात। हाँ।
तो जब आप उनको देखते हैं कि वो भी बहुत खुश हैं आपकी अचीवमेंट से, वो भी आपसे दस गुना ज़्यादा खुश होते हैं, तो वो देख के एक बड़ा ही एक एक ट्रांस वाली फीलिंग आती है।
हम्म। हम्म।
आप ऐसे मतलब पहुंच जाते हैं कि आप बड़ा अच्छा महसूस करते हैं।
निश्चित तौर पर। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह भी है कि जिस दिल्ली से आप एक टेंडर एज में मायूस होकर निकले थे, उसी दिल्ली से फिर आप झोली भर के निकले और वो सब कुछ था आपके पास। All India 69 rank, which is a very significant and very lucrative, बहुत ही लुभाने वाला एक रैंकिंग और सफलता। फिर मध्य प्रदेश भी मिला, तो बहुत ही खूबसूरत राज्य है और अब आपका ये दूसरा घर है, तो मध्य प्रदेश आकर भी बहुत अच्छा लगा होगा।
जी बिल्कुल। आ, मेरी आ, मेरा नानी घर पहले भिलाई में हुआ करता था, आ, तो अभी है मतलब आ, तो हाँ, तो मध्य प्रदेश का ही हिस्सा रहा और हम लोग बचपन में भिलाई आया करते थे, तो कहीं ना कहीं इससे एक जुड़ाव थी कि मध्य प्रदेश मिले तो अच्छा रहेगा, तो अब मध्य प्रदेश मिला भी तो काफ़ी अच्छा रहा।
अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ, वो मध्य प्रदेश का ही हिस्सा रहा 2000 के पहले। हम्म हम्म हम्म
और मध्य प्रदेश अपने आप में बहुत ही बहुत ही सुंदर काडर है और बहुत ही अच्छा राज्य है और यहाँ पे काम करने की बहुत ही अच्छी अनुभूति होती है।
हम्म। जी, आप शादी के गठबंधन में कब प्रवेश किया आपने?
आ, मेरी शादी 2017 में हुई और मेरी वाइफ मेरे साथ इंफोसिस में काम करती थी, तो हमारी जान पहचान उस समय हुई थी और फिर वो जॉब करती रह गई और मैं इधर तैयारी करने आया।
जी। हम्म। हम्म।
फिर तैयारी करने के बाद मैंने फिर उनसे विवाह किया।
तो मैं सोचता हूँ कि उनको भी कुछ, उनके कंट्रीब्यूशन को भी हम ज़रूर सराहेंगे कि वो भी कहीं ना कहीं एक, क्योंकि पहले मित्र और मित्र के साथ एक भावनात्मक संबंध जो विवाह तक पहुंचा है, तो उनका भी एक महत्वपूर्ण योगदान तो रहा ही है माता पिता और परिवार सिस्टर्स के साथ।
जी बिल्कुल बिल्कुल मैं उनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन मानता हूँ और कहीं ना कहीं मतलब हम लोग रिलेशनशिप में थे, बट जैसा मैंने कहा कि मैंने जो पहले कोई गल, जो गलती की थी मैं वो नहीं करूँगा, तो और मैंने मोमेंटम की बात की थी, तो मैं लगभग नौकरी छोड़ने के बाद लगभग ढाई साल बाद उनसे मिला।
हम्म।
हाँ, तो
ओ हो हो, कमाल है सर, वाह।
तो जब तक मैंने कहा था मेरे निकलेगा, क्लियर नहीं होगा, मैं मिलूंगा नहीं, <laughs> तो तो उनका कंट्रीब्यूशन रहा, she was there to support me.
हाँ,
तो
तो फ़ोन पर भी क्या कुछ आप रिस्ट्रिक्टेड मैनर में बात करते थे?
दस मिनट दस मिनट दस मिनट दस से पंद्रह मिनट।
दस मिनट, मतलब ये भी, मतलब इसके लिए भी आपने कुछ तय किया था एक महीने में इतनी बार?
नहीं, रात में खाना खाने के बाद जब मेरे पास टाइम रहता था, लंच डिनर करने के बाद, तो दस मिनट में उनसे बात करता था, दैट्स इट, उससे ज़्यादा नहीं।
वाह। देखिए सर, कितना गहरा अनुशासन है और इसका पूरा श्रेय उनको भी जाता है जो अब जीवन संगिनी है। और कितना महत्वपूर्ण, देखिए आप कहते हैं ना कि बिना त्याग के कुछ उपलब्धि आपको हासिल नहीं होती। सो अब क्या उनका आगे फिर अपनी सर्विसेज, अभी बच्चा छोटा है, लेकिन क्या आगे वो भी फिर सर्विसेज की तरफ मुड़ेंगी?
जी नहीं, वो अभी तो फ़िलहाल बच्चा छोटा है, ढाई साल का है, तो वो अभी अपना करियर आईटी में ही परस्यू कर रही हैं और अभी वर्क फ्रॉम होम का कल्चर स्टार्ट हो गया है, तो वो वर्क फ्रॉम होम भी कर सकती हैं वहाँ से।
हम्म। हाँ, वहाँ से वो भी कर सकते हैं। आगे आप जीवन को कैसे देखते हैं? Accept life as it comes जो गीता कहती है, या फिर आपको लगता है कि कर्म का तो हमेशा से योगदान है, कैसे अब आगे के जीवन को एक प्रशासनिक अधिकारी के तौर पर, क्योंकि ऑलमोस्ट आप 2015 से अब तक करीब करीब एक डिकेड, 10 साल आप लगभग पूरे करने जा रहे हैं सेवा में। जी।
जी, मैं थोड़ा सा आध्यात्मिक भी हूँ, मैं थोड़ा मतलब मैं थोड़ा पूजा पाठ भी करता हूँ, ऐसा नहीं है, मतलब दस पंद्रह मिनट में डेली दिन स्टार्ट करने से पहले करता हूँ, तो कहीं ना कहीं मुझे उससे ऊर्जा मिलती है।
हम्म। हम्म।
और एक मैंने यही सोचा है, ज़िंदगी में देखा है कि जब अनुशासन रहा है और उसका अनुशासन को पालन करते हुए आप आगे बढ़ते हैं तो भगवान कहीं ना कहीं आपको हमेशा अच्छा राह पे लेके जाता है। और जीवन में सक्सेस एंड फेलियर दोनों पार्ट एंड पार्सल है आपके लाइफ के। जहाँ आप फेल होते हैं तो वहाँ आप, आपको सक्सेस भी मिलता है, बट आप अगर आप लगे रहें और अपने पथ पर बने रहें तो दोनों चीज़ आपको बराबर हिस्से मिलती रहेगी। मैं कभी ये नहीं सोचता कि मैं बहुत सक्सेसफुल ही रहूँगा हमेशा या मुझे कभी ख़राब पोस्टिंग नहीं मिलेगी या जैसा भी हो मेरे जीवन में बुरा समय नहीं आएगा, वो आएगा and I am ready for that.
हम्म।
But मैं मैंने यही जो अभी तक सर्विस रही है और मैंने अपने सीनियर से और सबसे जो सीखा है कि बहुत ज़्यादा महत्वाकांक्षी होने की आवश्यकता नहीं है और जैसे जैसे समय बीतता जाएगा और भगवान ने चाहा तो अच्छी नौकरी रहेगी और मैं यही करूँगा, चाहूँगा कि जैसा अभी तक बीता है आगे भी आराम से बीते और मैं अपना जो भी कंट्रीब्यूशन इस काडर को, स्टेट को और अपने सर्विस को दे सकता हूँ, मैं अपना बेस्ट देने का प्रयास करता रहूँगा। मैं इसमें पीछे नहीं हटूँगा।
निश्चित तौर पर ऋतुराज जी, और जिसकी इतनी पवित्र सोच हो वो निश्चित तौर पर ह्यूमैनिटी के लिए, मैनकाइंड के लिए, और आपका काडर जो है वो वैसे भी जन सेवा से बहुत सीधे तौर पर जुड़ा है। आपका स्पर्श, आपकी सोच, आपकी चिंतन धारा समाज के डिप्राइव्ड सेक्शन की ज़िंदगी बदलती है और सरकारों की मंशा को आप ज़मीन पर उतारते हैं। तो मुझे लगता है कि हमें एक बहुत अच्छा युवा अधिकारी मिला है जो उस दिशा में आगे बढ़ेगा। मैं बहुत शुभकामनाएं देता हूँ। बड़ा आनंद आया आपसे कि आप की सबसे बड़ी आपकी शैली जो मुझे बहुत लुभावनी लगी कि बहुत सहज तरीके से आप जीवन की बहुत बड़ी बात कह जाते हैं, जो बताता है कि आप स्पिरिचुअलिटी में भी गहरे उतरे हुए हैं और महत्वाकांक्षा को आप कहीं, मैं ये नहीं कहूँगा उसको पीछे रखते हैं, लेकिन हाँ आप उसके मायाजाल में नहीं फंसते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है सर। बहुत शुभकामनाएं, बहुत आनंद आया आपसे बात करके। ये थे ज़िला पंचायत भोपाल के CEO और 2015 बैच के भारतीय प्रशासनिक सेवा मध्य प्रदेश काडर के IAS अधिकारी, युवा IAS अधिकारी ऋतुराज सिंह। अफसरनामा में इतना ही। अगली बार एक और अफसर को लेकर आपसे मिलेंगे। नमस्कार।